वैष्णवी इजी लाइफ में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है।
आज हम amrud ki chatni बनाएँगे। पहले इसे धोकर तब यूज़ करें। amrud high energy food है। इसमें कैलोरी बहुत कम होती है, फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, Cholesterol ना के बराबर होता है amrud में। इसको हम काट लिए, काला हिस्सा जो था निकाल दिए। अब छोटा छोटा टुकड़ा कर लेंगे। इसका बीज निकालना है। amrud खाने से दांत मजबूत होता है। इसका बीज भी अंदर से निकालना है। amrud एंटी एजिंग गुणों से भरपूर है। पाइल्स में बहुत फ़ायदा करता है ये। कब्ज दूर करता है। amrud खाना चाहिए सबको। बीज इस तरीके से निकाल लें और छोटा टुकड़ा कर लेंगे ताकि मिक्सी में आसानी से पिस जाए। शुगर की मात्रा भी कम होती है amrud में, इसीलिए डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा है। अब हम एक ब्लेंडर जार लेकर इसी में सब सामान डाल लेंगे। इसमें मैं धनिया डाल ले रही हूँ। धनिया को अच्छे तरीके से धो ली हूँ। धनिया भी डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छी होती है, पाचन शक्ति बढ़ाती है, एनीमिया की प्रॉब्लम दूर होती है धनिया खाने से और Cholesterol कम होता है। और इसमें हम अदरक, पुदीना और हरी मिर्च डालेंगे। पुदीना में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं। इसमें विटामिन सी और ये भी होता है। पुदीना का सेवन करने से गर्मियों में लू नहीं लगता। इसमें मैं करी पत्ता डाल दी हूँ और ये लहसुन डाल दे रही हूँ। लहसुन बहुत ही फ़ायदा करता है, शरीर को डिटॉक्सीफाई करता है लहसुन। इसमें प्रोटीन पाया जाता है। और इसमें मैं भुना हुआ जीरा एक चम्मच और स्वाद अनुसार नमक डाल लें। चार पांच दाना काली मिर्च डाल रही हूँ। टेस्ट अच्छा आता है। थोड़ा सा पानी डालकर हम पीस लेंगे। बहुत टेस्टी चटनी बनती है, एक बार आप बना कर देखें। एकदम बारीक पीस लिए हैं, एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप फ्रिज में रखकर तीन चार दिन इस चटनी को खा सकते हैं। लहसुन डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदा करता है, आप लहसुन का सेवन ज़रूर करें। टीबी के बीमारी में भी बहुत फ़ायदा करता है लहसुन। बहुत अच्छी चटनी है और एनर्जी भी बढ़ती है इसको खाने से। कई तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। आधा नींबू डालेंगे। मैं इसमें जो सामान यूज करी हूँ सब धोकर यूज करी हूँ। यदि आप लहसुन ना खाते हो तो ना डालें। इस तरीके से amrud ki chatni बनाएं। amrud Ka Achar भी बनता है, आप बना सकते हैं। जो मसाला पड़ता है आम के अचार में वही मसाला डालते हैं।
इस तरीके से आप बनाएं, आपके हार्ट के लिए बहुत अच्छी है ये चटनी। सभी तरह के बीमारियों में फ़ायदा करती है। एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप चाहें तो इसे थोड़ा पका अमरूद ले लें या थोड़ा सा हरा ले लें। थोड़ा हरा रहता है चटनी बढ़िया बनती है। इस तरीके से आप ज़रूर एक बार ट्राई करें।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। लाइक करना ना भूलें प्लीज़। मैं आप सबसे अपील कर रहा हूँ, मेरे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि नई नई वीडियो के नोटिफिकेशंस आप सबको मिलते रहें। तो मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।